हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर STOCK MARKET के CRASH से रिलेटेड बातें करेंगे। आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि MARKET में लगातार गिरावट होती जा रही है। ओके, और गिरावट इन द सेंस आप निफ्टी को देखोगे तो इस तरह तो गिरावट हो ही नहीं रही, ठीक है, बल्कि ये तो कोशिश कर रहा है कि और हाइप लगाए। इवन हम अमेरिकन MARKET की बात करें वो भी आपको यहाँ पर हाई पे हाई दिखाई दे रहा है। बट इसके अलावा आप यहाँ पर अपने STOCKS को देख रहे हो तो पिछले एक सप्ताह के अंदर अंदर I think 10 से 15% और 20% तक आपके पोर्टफोलियो यहाँ पर नीचे आ गए हैं। तो उसका रीजन क्या है, ओके, और क्या यहाँ पर एग्जैक्टली होता हुआ नजर आ रहा है, आ, क्या यहाँ पर स्मॉल कैप मिड कैप में गिरावट हो गई है, क्या CRASH हो गए हैं या यहाँ से अब बाउंस बैक होगा, वो सब चीज़ का हम यहाँ पर आंसर लेते हुए नजर आएंगे। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा ताकि आपको पूरा का पूरा एक idea over the market, market के व्यू के ऊपर कि exactly F I S D I क्या कर रहे हैं उनके ऊपर आपको पता चले। आप इससे पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे channel I am smallcap investor को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आ, हो सके तो जितना सीखने की कोशिश करें, सीखने के साथ साथ आ, यहाँ पर एनालाइज करने की कोशिश करें MARKET को, ठीक है ना। जब MARKET को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे, सीखने की कोशिश करेंगे, तो ये जो गिरावटें होती है ना, ये हमेशा अपॉर्चुनिटी इन्वेस्टर्स के लिए लाती है, ठीक है, ट्रेडर्स के लिए लाती है, हर चीज़ के लिए यहाँ पर अपॉर्चुनिटी ही लेके आती है। CRASH नाम की कोई चीज़ नहीं होती। CRASH क्या होता है क्या नहीं होता वो मैं आपको आगे आप, आप इस वीडियो के लास्ट तक आपको पता चल जाएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, ठीक है, और लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियोस को जाके देखिए, सीखिए, सीखने की कोशिश करें। साथ में आप आ, अगर बारीकियां सीखना चाहते हैं, क्यों क्या कैसे किस लिए का जवाब देखना चाहते हैं, तो basics to advance technical research, fundamental क्यों लेना है, कब लेना है, किस लिए लेना है, ओके, ये सारे आंसर आपको मिलते हुए नजर आएंगे, ठीक है। Double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को यहाँ पर सेव कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपको आ, सीखने में मदद आएगी। कोशिश की बात करें कोर्स की तो पच्चीस हज़ार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग की strategy use in stock market, एक बार कोर्स कंप्लीट किया तो पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस कंडीशन ये है कि एक से डेढ़ साल मेहनत करिएगा, जस्ट जो सिखाया जाए उसके बेस ऊपर यहाँ पर काम करिएगा, पैसे अपने आप बन जाएंगे। दूसरी बात, अगर साथ में आपको काम करना है, इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करो, ठीक है। देखिए शेयर तो गिरते रहेंगे, ठीक है, वो MARKET का असूल है कि जो चीज़ें ऊपर जाती है वो नीचे भी आती है, बट किस तरीके से आप उस चीज़ को कि आपके पोर्टफोलियो में अच्छे रहे, अच्छी चीज़ें रहे, ताकि जब MARKET बाउंस बैक करे तो आप उनमें सबसे पहले हो कि हाँ मेरा भी पोर्टफोलियो उस तरीके से बाउंस बैक कर गया। वो चीज़ अगर आपको सीखनी है तो यहीं पर ही सिखाई जाएगी और उसी तरीके से हम यहाँ पर काम भी करते हैं। तो साथ में काम करके आप देख सकते हैं, नंबरों पर बात करिए, आपको इस चीज़ें समझ में आ जाएगी। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, हम देख रहे हैं MARKET CRASH, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हैं निफ्टी फिफ्टी, तो निफ्टी फिफ्टी में किसी तरीके की कोई गिरावट नहीं हुई। अमेरिकन MARKET यहाँ पर आप देखिए तो टॉप पे चलता हुआ नजर आ रहा है, ओके। इसके अलावा हम यहाँ पर एक बार निफ्टी फिफ्टी को वैसे भी एनालाइज कर लेते हैं तो आपको पता चलेगा बिल्कुल सपोर्ट के आसपास ही है, कोई नेगेटिविटी ही नजर नहीं आ रही यहाँ पर, ठीक है। साथ में हम बात करें बट दूसरे एंगल से हम बात करें तो दूसरे एंगल से आपको पता चलेगा कि निफ्टी स्मॉल कैप और निफ्टी मिड कैप किस तरीके से यहाँ पर बिहेव कर रहा है। तो यहाँ पर हम बात करें स्मॉल कैप की, तो देखिए स्मॉल कैप अच्छा खासा टॉप से अगर हम यहाँ पर देखें तो अच्छा खासा यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है और कितनी गिरावट हो सकती है उसकी भी हम यहाँ पर बातें करेंगे तो लगभग लगभग 9 से 10 परसेंट और 10 परसेंट तो इंडेक्स नीचे आया है और उतने में 15 से 20 परसेंट आपके शेयर नीचे आ चुके हैं, आपका पोर्टफोलियो नीचे आ चुका है। उस चीज़ को यहाँ पर देखना है। स्मॉल कैप की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर स्मॉल कैप का भी यहाँ पर एक बार चार्ट ओपन कर देते हैं तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि स्मॉल कैप भी यहाँ पर यहाँ पर ब्रेकडाउन होता हुआ नजर आया है और शायद स्मॉल कैप में और थोड़ी गिरावट बढ़ सकती है। बट मुझे क्या नजर आता है स्मॉल कैप स्मॉल कैप में और मिड कैप में, वो मैं आपको पूरा का पूरा ओवरव्यू देता हुआ अभी नजर आऊंगा। तो यहाँ पर हम बात करें सबसे पहले F I S D I का डेटा। तो देखिए मार्च का महीना है और मार्च के महीने में एफ I S का डेटा है लगभग चौदह हजार करोड़, लगभग लगभग दो, टू बिलियन डॉलर के आसपास की बाइंग होती हुई नजर आ रही है। इसके अलावा डी I S की बात करें तो more than two billion dollar यहाँ पर बाइंग होती हुई नजर आ रही है। और यहाँ पर आप देखोगे तो आज भी, कल जब मार्केट गिरा था तब भी, परसों जब मार्केट गिरा था तब भी, और उससे पहले भी आप देखोगे तो एफ I Is इस मौके का फायदा उठा रहे हैं, डी I Is इस मौके का फायदा उठा रहा है। अब ये हो सकता है, ठीक है, कि यहाँ पर पैसा लगा कहाँ पर है, क्या उन्हीं शेयरों में लगा है जो आपके पास है या फिर उन शेयरों में लगा है जो यहाँ पर गिर ही नहीं रहे हैं, जैसे कि निफ्टी फिफ्टी, ठीक है, वो थोड़ा बहुत कॉन्ट्राडिक्ट हो सकता है। बट याद रखिए आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। आपको बस ये देखना है अपने अपने पोर्टफोलियो को कि आपके पोर्टफोलियो में किस तरीके के शेयर है। स्मॉल कैप है, ऊपर जाते हैं, जब तेजी होती है तो भी आप देखोगे तो 200-300 परसेंट की तेजी होती है, जब गिरते हैं तो उसी तरीके से 50, 60, 70, 80 परसेंट तक यहाँ पर गिरते हुए नजर आते हैं, ठीक है। तो ये तो आपको पूरा का पूरा गेम पता ही है कि किस तरीके से चलता हुआ नजर आता है। बट अगर हम बात करें आपके पोर्टफोलियो में कौन से स्टॉक्स है, क्या फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है, क्या वो शेयर आपके पास है जिनके फंडामेंटल अच्छे हैं, जो यहाँ पर लीडर्स की तरह काम करते हुए नजर आ रहे हैं, जो यहाँ पर अच्छे खासे नंबर्स पेश करते हुए नजर आ रहे हैं, जिनके क्वार्टरली नंबर्स अच्छे आते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्या वो शेयर आपके पास है या फिर वो शेयर आपके पास है जो यहाँ पर परफॉर्मेंस कुछ नहीं दिखा रहे, जो लगातार इस तरीके से भाग रहे थे, जिनकी सेल्स जीरो, सब कुछ जीरो, और फिर वो यहाँ पर टॉप से नीचे आए हैं, ठीक है, जो टॉप से नीचे आए हैं वो यहाँ पर मान के चलिए वो CRASH हुए, ठीक है, वो यहाँ पर अब ऊपर आएंगे या नहीं आएंगे कहा नहीं जा सकता। बट जो नम-, जो चीजें नी-, ऊपर से नीचे आई है, ठीक है, और अच्छी है, तो याद रखिए जब चीजें बाउंस बैक होगी, जब ये मिड कैप और जब ये स्मॉल कैप, ठीक है ना, ऊपर जाएंगे जो कि जाते हुए नजर आ रहे हैं, तो यहाँ पर सबसे ज्यादा तेज भी ये ही पर्टिकुलर शेयर भागते हुए नजर आएंगे। तो आपको चीजों को किस तरीके से एनालाइज करना है, इसी तरीके से एनालाइज करना है, उसी तरीके से आपको यहाँ पर देखना है, ठीक है। अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पर स्मॉल कैप। तो स्मॉल कैप मुझे क्या नजर आता है, देखिए आज भी जब यहाँ पर बाउंस बैक हो रहा था ना तो मुझे समझ में आ गया था ये मुझे बाउंस बैक नजर नहीं आ रहा, क्योंकि जब तक यहाँ पर टिकता नहीं तब तक यहाँ पर बाउंस बैक नजर नहीं आता, ठीक है। अभी भी क्या बाउंस बैक मुझे यहाँ पर गिरावट दिख रही है बाउंस बैक, तो मुझे क्या दिखाई दे रहा है कि शायद हो सकता है कल दोबारा एक गिरावट हो, और वो गिरावट यहाँ पर 14,910 का जो लेवल है, ठीक है ना, इसे यहाँ पर टच करे और इसे टच करके यहाँ से फिर बाउंस बैक हो सकता है। और जब यहाँ पर बाउंस बैक होगा ना, जो शेयर गिरे हैं, ठीक है, और जो अच्छे हैं वो सबसे पहले यहाँ पर भागते हुए नजर आएँगे। और आपका पोर्टफोलियो मुझे लगता है कि जब अभी इस क्वार्टर का रिजल्ट आएँगे ना और अच्छे STOCKS है, तो आप ब्रेक इवन पे तो एटलीस्ट आते हुए नजर आ जाएँगे, ठीक है। आप ट्रेडर हो तो ट्रेडर थे तो यहाँ पर उस टाइम भी वीडियो बनाई थी जब गिरा था कि यहाँ पर चीजें नीचे गिर सकती है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर टिक नहीं रही थी, तो यहाँ से समझ में आ रहा था कि यहाँ से चीजें CRASH हो जाएगी, तो उस टाइम बेच के निकल जाना था छोटे से लॉस में, ठीक है, बट लॉस को यहाँ पर बुक करना पड़ता है। या तो आप ट्रेडर हो तो लॉस को बुक करिए, अगर ट्रेडर नहीं हो और अच्छे शेयर है और आपको पता है कि मुझे रिवॉर्ड मिल जाएगा मेरे शेयरों पे, ठीक है, मेरे शेयर मुझे अच्छे खासे रिटर्न एंड ऑफ द year तक अच्छे खासे दे के चले जाएँगे, ठीक है, मेरी अच्छी एपेटाइट यहाँ पर बन जाएगी, मेरे अच्छे खासे रिटर्न बन जाएँगे, तो फिर घबराने की क्या बात है, फिर तो ये मौका है और इस मौका का आपको क्या करना है, हमेशा फायदा उठाते हुए नजर आना है। तो इसलिए क्या कहा जा रहा है कि अच्छे शेयर है जिनकी अर्निंग अच्छी है, जिनके जो कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है और वो ऊपर से नीचे आई है, तो वो that is a correction. But जो चीज़ें लगातार भाग रही थी, जिनके नंबर्स कुछ नहीं थे, जो जीरो जीरो सेल्स कर रहे थे और फिर वो CRASH हुए, तो याद रखिए वो हमेशा गिरते हुए नजर आ सकते हैं और वो यहाँ पर फिर रिकवर कब करेंगे, वो सालों तक रिकवर शायद ना करे, तो उस चीज़ को फिर आपको देखना है। तो चीज़ें गिरती है, ठीक है, और ऐसा नहीं है कि मेरे या आपके पोर्टफोलियो में गिरावट हुई है, जितने भी बड़े-बड़े यहाँ पर इन्वेस्टर है ना, चाहे विजय केडिया सर ले लीजिए या फिर आप आशीष कचोलिया सर या मुकुल महावीर सर, अग्रवाल सर, जो भी है, उनके भी पोर्टफोलियो नीचे आए होंगे, ठीक है, बट वो इस चीज़ को यूज टू हो चुके हैं, उन्हें ईयर्स ऑफ का एक्सपीरियंस हो चुका है, उन्होंने एक काफ़ी पीरियड यहाँ पर निकाल दिया है, तो इस वजह से उन्हें डर नहीं लगता। सेम एज इट इज़ जब आप MARKET में यहाँ पर इस तरीके से काम करोगे, देखोगे, इस तरीके की गिरावट के यूज टू हो जाओगे, ठीक है, जब देने की लेने के साथ साथ देना भी आपको पड़ जाएगा, ठीक है, जब आपको पता चल जाएगी MARKET इसी तरीके से बिहेव करती है, बट आपके पोर्टफोलियो में अच्छे STOCKS है, आपको पता है कि ऊपर ही जाने हैं, तो फिर आपको घबराने की कोई बात ही नहीं है। सेम एज इट इज़ मुझे भी यहाँ पर अभी तक कोई घबराहट हुई नहीं है, चीज़ें नीचे आई है, डेफिनेटली आई है, बट चीज़ें बाउंस बैक भी करती हुई नजर आएगी। तो डेटा क्या कह रहा है, उस डेटा को समझो कि यहाँ पर डेटा क्या कह रहा है। डेटा सिंपल कह रहा है कि मैं केवल ऊपर जा रहा हूँ, तो जब ये ऊपर जा रहा है, थोड़ा सा करेक्शन, तो दो चार नेगेटिव न्यूज़, ठीक है, थोड़ा सा सेबी का म्यूचुअल फंड की तरफ यहाँ पर नजरिया, थोड़ी सी चीज़ें ओवर वैल्यूड, वो सब चीज़ों की वजह से चीज़ें नीचे आई है। और जब चीज़ें नीचे आई है तो सबको खींचती हुई नीचे आई है, ठीक है, और उसी वजह से यहाँ पर जब चीज़ें बाउंस बैक होगी तो उसी तरीके से बाउंस बैक होगी, ठीक है। क्या अब अच्छा लगता है, बैंक अच्छा लगता है, क्या अच्छा लगता है, SMALLCAP अब अच्छा लगता है। मिड कैप की बात कर रहे हैं तो मिड कैप थोड़ा सा गिर सकता है, फिर उसके बाद बाउंस बैक, ठीक है। और मुझे लगता है कि कल या परसों के अंदर अंदर दोनों के दोनों इंडेक्सेस ऊपर की तरफ जाते हुए नजर आएँगे, और अगर यहाँ से टूट जाता है तो फिर यहाँ पर लेवल नजर आता है ये चौदह हजार वाला, ठीक है ना। और जब मुझे लगता है कि अगर ये टूटा तो फिर मुझे और अच्छी गिरावट हो सकती है। और दूसरी बात बात करें तो, तो क्या ये कोविड जो यहाँ पर बीच में MARKET भागी थी उस तरीके की गिरावट है, तो उस टाइम 34% पोर्टफोलियो यहाँ पर ये शेयर गिरे थे क्या, और ये 34% मुझे नहीं लगता गिरेगा क्योंकि उस टाइम सिनेरियो अलग था, रेट कट हो रहे थे। अभी रेट कट यहाँ पर बंद होने की चांसेस है, ठीक है, और रेट कट बंद तो हो ही चुके हैं, बल्कि रेट यहाँ पर सॉरी यहाँ पर रेट बढ़े थे और यहाँ पर अब रेट कट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। जब वो चीज़ें होंगी, इलेक्शन आ रहे हैं, वो सब चीज़, तो ये पॉजिटिविटी की तरफ ही जाएगा। ये देखिए ये स्काई है जो कि यहाँ पर पूरा खुला हुआ है, कहीं तक भी जा सकता है। और नीचे की बात करें तो नीचे केवल डाउन साइड छोटी है, तो डिसाइड आपको करना है कि आपको किस तरीके से बिहेव करना है। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को हिट करना है और जितना हो सके सब्सक्राइब करना है। और इन नंबरों को कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है, साथ में काम कर सकते हो, साथ में कोर्स कर सकते हो। Thank you so much, God bless.